नमस्कार सभी माता पिता, दादा दादी, नाना नानी को जीवन एक पाठशाला में मैं कर्नल गिरीश चंद्र खंकरियाल हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूँ। आज का विषय है करियर या Carrier. <laughs> बात शुरुआत साहब जी से होती है। साहब जी का बेटा और मेम साहब का लाडला। कई लोग जो है उनकी देखभाल में, लाडले की देखभाल के लिए लगे रहते थे। लाड लाडले ने जो है कभी भी अपने हाथ से खाना नहीं खाया। मम, या तो मम्मी पीछे पीछे दौड़ दौड़ करके उसके आगे पीछे आगे पीछे करके उसके मुंह में डालती रहती थी, और कभी या तो फिर जो है उनके जो घर में काम करने वाले लोग हैं वो उनको कैसे न कैसे खिलाते थे, या फिर जो है कार्टून नेटवर्क <laughs> कार्टून नेटवर्क के सामने जो है कार्टूनों के सामने उनको टीवी के सामने बिठाया जाता था। और फिर जैसे ही वो टीवी कार्टून जा रहे हैं और उन कार्टून दिखाई दे रहे हैं और उनके मुंह में धमाधम धमाधम जो है वो डाले जा रहे हैं, बेचारा मुंह भरा हुआ उसका फिर भी जो है खाया जा रहा है, लेकिन इधर उधर नहीं देख रहा कि कौन खिला रहा है। <laughs> करते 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 नौबत इस तरह आ गई कि सैंतीस साल के हो गए हैं लाडले, अब लाडले से लल्ला हो गए हैं और ल-, लल्ला जो है करियर बनाते बनाते अब Carrier बन गए हैं। मध्य प्रदेश काफ़ी हरा भरा है और ऊपर वाले जो हिस्से हैं उनमें जो है अर्धचंद्र और बादल, सफ़ेद बादल चमकते हुए नज़र आ रहे हैं। जब भी कभी बोलते हैं कि <laughs> कहीं उनके लिए लड़की का प्रबंध होता है तो लड़की देखते ही बोलते थे, अंकल आ, आप, आपका बेटा है? बोले नहीं नहीं नहीं, मैं, मैं ही हूँ, जो जिसके लिए लड़की चाहिए वो मैं हूँ। तो लड़-, <laughs> लड़कियाँ सोचती होंगी कि बाप रे, इसका मध्य प्रदेश तो काफ़ी बड़ा है, ऊपर जो है श्रीमान जो है वो इनको कंघी वगैरह की भी कोई ज़रूरत ही नहीं है, अर्धचंद्र तो इनका जो है चमक रहा है। और जब उनको ये पता चलता है कि ये तो म-, ये तो भैया इनको तो चाय बनानी तक भी नहीं आती, बाकी तो छोड़ो, <laughs> और इनको जो है खाली टेबल पर खाना खिलाना पड़ता है, या तो टेबल में या तो टीवी के आगे जो है इनको बिठाना पड़ता है। ये जब टांगें लंबी कर देते हैं उसके बाद इनके अभी भी कार्टून चैनल नेटवर्क देखते रहते हैं, मुंह में इनके डालना पड़ता है।
जब पिताजी के साथ में कभी वो चलते हैं तो लगता है कि आ, मतलब अच्छा साहब के छोटे भाई होंगे। साहब जी की उम्र भी जो है वो सड़सठ अड़सठ साल की हो गई है। तो आप लगा सकते हैं कि उनके छोटे भाई की उम्र कितनी होगी हो गई होगी। <laughs> अब जो है कभी कभार जब वो मेरे से बोल देती हैं कि कर्नल गिरीश आप जो है लड़की ढूंढो ना, मैं अब बूढ़ी हो गई हूँ, मेरी कमर में दर्द रहता है, मेरे हाथ दर्द होता है, मेरे ये हो रहा है वो हो रहा है। साहब जो है अभी तक रिटायर, साहबगिरी से रिटायर नहीं हुए, रिटायर हुए तो उनको कई साल हो गए, लेकिन <laughs> साहब अभी तक साहब बने हुए हैं। बेटा जो है वो मतलब और बड़ा साहब हो गया। तो मेरे को लगता है कभी कभी, और लड़कियां जो है वो पसंद करती नहीं हैं, तो मुझे लगता है कि उनको अभी लड़की ही चाहिए या सहारा चाहिए। बसंत ऋतु उन, तो उनकी अब चली गई है, अब तो मतलब <laughs> वानप्रस्थ आश्रम में जाने के लिए थोड़े दिन बचे हुए हैं। <laughs> अगर मान लो अभी इस उम्र में शादी भी हो गई और वो चालीस साल की अवस्था तक उनका, उनको अगर मान लो कोई पुत्र रत्न की प्राप्ति हो गई तो साठ मतलब साठ साल की उम्र में उनका बेटा साठ साल मतलब बीस साल का होगा, तो बीस साल बोले तो ग्रेजुएशन के आसपास तो होगा ही होगा। <laughs> उसका क्या होगा, लल्ला का बेटा कैसे होगा वो आप देख ही सकते हैं। तो मेरी जो है आप माता पिता दादा दादी नाना नानी, इन खतरनाक रिश्तों से <laughs> करबद्ध प्रार्थना है कि अपने बच्चों को ललिता प्रसाद ना बनाएं, उसको खेलने दीजिए, उसको साइकिल साइकिल चलाना सिखाइए, उसको जो है खेती खेती में कैसे कैसे क्या क्या होता है वो थोड़ा बताइए, देव ऋण क्या होता है, ऋषि ऋण क्या होता है, पितृ ऋण क्या होता है, थोड़ा इसके बारे में बताइए, इनसे उद्धार कैसे होगा इसके बारे में थोड़ा बताइए। उम्र तो हो गई है अभी, माता पिता का ऋण कब चुकाएंगे, ऋषियों का ऋण कब चुकाएंगे जिन्होंने पढ़ाया लिखाया है। इस प्रकृति ने आपके साथ में जो आपको दिया है, अभी भी दे रही है प्रकृति, इसका, इस प्रकृति का देव ऋण कैसे चुकाओगे? फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और अलाना फलाना से नहीं काम चलता, आपको ये भी सीखना पड़ेगा और अपने बच्चों को सिखाना पड़ेगा।
नहीं तो आपको ज़िंदगी के आखिर, माताजी, माताजी से, से बोल रहा हूँ मैं, माताजी, पिताजी, दादा दादी, आप जब तक रहेंगे ना तब तक आपका लल्ला <laughs> खाना नहीं, खुद नहीं खाएगा, अपने आप नहीं खाएगा, आपको ही खिलाना पड़ेगा। तो उसको जो है पंगु ना बनाएं। बहुत खतरनाक बात बोल रहा हूँ। उसको खेलने दीजिए, धक्का मारिए उसको नीचे ज़मीन पर गिराइए उसको, मिट्टी लगाइए उसके ऊपर, तब जाके वो इस देश का लाल बनेगा। नहीं तो <laughs> नहीं तो भुवि भार भूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। धन्यवाद, प्रणाम।